Hookah Bar Main Bhi Mulazamat Ki. NorahFatehi की माजी की तल्ख यादें। मराकशी नसाद भारतीय डांसर NorahFatehi ने इंकशाफ किया है कि माजी में माली ज़रूरियात को पूरी करने के लिए न सिर्फ इन्होंने मायूब समझे जाने वाले काम किए, बल्कि इन्होंने हुक्का बार में मुलाजमत भी की। NorahFatehi ने 2014 में भारत में मॉडलिंग, अदाकारी और डांस करियर का आगाज किया और अब तक वो हिंदी समेत मलयालम, तेलुगु और तमिल फिल्मों में मुख्तसर किरदारों समेत इनमें आइटम गाने कर चुकी हैं। नोरा को सबसे ज्यादा शोहरत दिलबर दिलबर के रीमेक से मिली। बाद अज़न इनका गाना कमरिया भी रिलीज हुआ, जो गाना साकी की तरह लोगों की तवज्जो हासिल करने में काफी हद तक नाकाम रहा। NorahFatehi न सिर्फ भारत बल्कि मशरिकी सतह पर भी मारूफ डांसर हैं और इन्होंने दिलबर के अरबी वर्जन समेत कई अरबी गानों में शानदार परफॉर्मेंस करके लोगों के दिल जीते। गुज़िश्ता बरस इन्होंने फुटबॉल वर्ल्ड कप 2022 के ऑफिशियल लाइट द स्काई गाने में भी रक्स किया था और अब वो आलमी सतह पर डांस के जरिए लोगों को फिटनेस बरकरार रखने की तरगीब देती दिखाई देती हैं। हाल ही में इन्होंने Bollywood के सबसे बड़े अवार्ड शो आईफा में भी शानदार परफॉर्मेंस दी और बरतानवी नशरियाती अदारे बीबीसी एशियन नेटवर्क को इंटरव्यू भी दिया। दौरान इंटरव्यू इन्होंने बताया कि आज तक वो Bollywood समेत दीगर गानों पर परफॉर्मेंस करने से कबल कई दिन और घंटे मश्क करती रहती हैं और शुरू से ही इनकी ऐसी आदत रही है। NorahFatehi ने Bollywood में करियर बनाने और कुछ ही अरसे में कामयाबी हासिल करने के सवाल पर बताया कि इन्हें वहां जगह बनाने में बड़ी मेहनत करनी पड़ी। इन्होंने बताया कि इन्हें करियर बनाने और खुद को बतौर डांसर मनवाने के लिए मेहनत करनी पड़ी। इन्होंने इसके लिए कई कुर्बानियां दी, यहाँ तक कि इन्होंने अपने भाई की शादी में भी शिरकत नहीं की। NorahFatehi के मुताबिक इन्होंने करियर बनाने के लिए माली मुश्किलात का सामना भी किया और मुआशी जरूरियात को पूरा करने के लिए इन्होंने अजीब व गरीब और मायूब समझे जाने वाले काम भी किए। इन्होंने ये इंकशाफ भी किया कि इन्होंने खुद को डांसर के तौर पर मनवाने से कबल माली जरूरियात पूरी करने के लिए Hookah Bar Main Bhi Mulazamat Ki, जहां वो ग्राहकों को शीशा और दीगर चीजें पेश करती थी। इन्होंने बताया कि वो हुक्का बार में हर आने वाले शख्स को शीशा या दूसरी चीज पेश करके इनसे पूछती थी कि इन्हें मजीद किस चीज की जरूरत है और साथ ही इन्हें पेशकश करती थी कि इन्हें अगर कोई चीज दरकार हो तो इन्हें आवाज दे सकते हैं, वो यही मौजूद हैं। NorahFatehi के मुताबिक जब इन्होंने 20 साल की उम्र में मुश्किलात देखी और वो अपनी उम्र लड़कियों की तरह उस वक्त जिंदगी को एंजॉय नहीं करती थी, इनका कोई बॉयफ्रेंड या दोस्त नहीं था, वो खुद को हर वक्त कमरे में बंद रखती थी। इन्होंने बताया कि वो इस वक्त भी खुद को कमरे में बंद करके टीवी चलाकर डांस पर मश्क करती थी और जबान सीखती थी। NorahFatehi ने ये वाज़ेह नहीं किया कि इन्होंने हुक्का बार की मुलाजमत कहाँ की और इन्होंने माली जरूरियात पूरी करने के लिए दीगर कौन से मायूब काम किए। ताहम मुमकिना तौर पर NorahFatehi ने हुक्के बार की मुलाजमत कनाडा में की होगी, क्योंकि 2013 में भारत आने से कबल वो कनाडा में ही मुकीम थी। इनके पास वहाँ की शहरियत भी है।